वोगो में सब्सक्राइब तो दीछ य। वेल कमें यहरे अगेन धीनल जान करें मैसेल विध अभी अविलाशी शर्मा गल करांगे बिल्स आफ प्सक्शंग पार्ट वर विच दिस वन्राफ फबल इन दिफेंट कंडिशंस, चाल इफेंट कंडिशन ने, बिल रितेंट बाइ द्रा तिल मेजोरी, बिल दिखांत फों बैंक एंड़्सम एंड एंड आखिए बाइंक बैल संतु बैंक फोराइज बैंक एंड नाली इतेल दिश्कॉसन और अगी अबाट नोत इंट ने विडियो नूं complete देखो, end तक देखो, full screen करके देखो, जिस device नूं भी तुसी यूज़ कर रहे हूं, earphone जा, headphone नूं यूज़ करो, तांकि content नूं clearly समझ सको, इस तों इलावा, क्योंकि ये part 4 है, तेरे तिन part ने bills of exchange दे, दे, A34, A35, A36, ए तिन different lectures देवीच, basics दे, bill of exchange दे, maximum topic में clear कीता हुए, दो-दो वीडियो ने, one in Hindi, as a medium introduction, second one in in Punjabi, और गे बाद देख, accounting treatment of bill of exchange, जो basic entries ने, bill of exchange देवीच, कोई भी condition होए, पहली हैं, दो entries, जेकर goods दी, sale हो रही है, ते purchase हो रही है, दो ही parties हो दियाने सानों पता है, draw and dry, मलनों आसी, assumption मलनी की, draw A है, bill नूं draw करन वाला, ते dry है, bill दी, acceptance देन वाला, B, सब तो पहला, goods sale कीती है, A ने, B नू, ता simple जो sale purchase दी, credit sale दी, जा purchase दी, entry होगी, जिसने sale कीती हो, दी books देवीच, A है, B's account debit to sales account, being good sold to B, ते क्योंकि, जो दो A ने sale कीती है, B दी books दी, पर्चेज होगी, purchase is account debit to A, उस्तों बाद, draw बिल्ड लिखता है, ते dry on acceptance दे दना है, फिरो legal document बन जनता है, bill receivable account debit to B, and A's account debit to bills payable, यह ओं entries ने, जो कोई भी conditions होवे, यह दोनों entries, as it ही चल दी, और जे sale purchase देती हो, ते entry आन दी है, build the acceptance वाली होवे, तो यह वाली entry आन दी है, त्यान रख्यों, इस तों बाद, इन जिडे मैं तिन वीडियोस दी खल कर रहा है, 34, this one is 35, and 36, पंजाबी ते हिंदी मीडियों दे वीच, टोटल छे वीडियोस बने है, इस तरह तिन तिन पार्ट ने, दोनों different मीडियों दे वीच, इना दे वीच मैं डिटेल दे वीच, दिसकर्शन कीती गई है, bills of exchange, features, format and parties of bills of exchange, फिर promise तो बनिया, प्रिमोसरी not, parties, format and differences from bills of exchange, due date, the calculation की में हंदे, जिनों सी maturity date केने, days of grace की हंदे ने, ते accounting treatment, असी 4 different cases दे वीच, इना तिन वीडियोस कीता जा चुक है, bills retained by a drawer till maturity, जे कर बिल नूँ, जेडा drawer है, अपने कोल रखता है, majority rate तक ता majority rate नूँ उसनों payment मिल जाना, बिल अपाँ drawer कर लिया, सी उपर देख्या सी, बिल दी acceptance में लीस तो पहला वाली, screen दे वीच तो नूँ में दिखाया, जे कर बिल नूँ discount कराया गया bank तो, ता final payment बैंक नूँ कर जाना है, dry, फिर drawer नूँ नहीं मिल दी, जे कर drawer बिल नूँ endorse कर जाना है, किसे third party नूँ, जिस नूँ endorse कीता जाना है, final payment उसनों मिल जाना है, बिल सेंट बैंक फॉर collection, जे कर बिल नूँ bank नूँ collection ली पे जाना है, ता final payment बैंक दे अकाउंट दे बीच ड्रार दे जमा हो जन्दी है, इस चार डिफरेंट केसिस दे बीच बहुत सार यान अमेरिकल प्रावलन से नाल, तिननों वीडियोच मैं कॉंसेप्ट नूँ clear कीता है, और उनू देखना बड़ा जरूरी है, और ना दी knowledge होनी बड़ी जरूरी है, ताहिए असी अग्गे वज सकांगे, आज दा बड़ा important of, that is about dishonor of our bill, yes, अपा simple जी गाल लगरे, dishonor, honor तो बने, honor मैंने सम्मान करना किसे दा, किसे दा सम्मान की होन दा भी, yes, builder सम्मान की हो सकता है, मैं सोचके देखो, builder सम्मान ता ही है कि उदी payment कर दो time से, yes, यही है जी जिदे बार मैं गाल करना करना है, bill is said to be dishonored when the drive fails to make the payment on date of maturity, करन दे विचे fail हो जंद है, then it is said to be dishonored, ता बिल नुँ dishonored मने जानता है, कि उदा सम्मान नहीं की था गया, the bill may get dishonored when the drive doesn't have sufficient funds to pay the bill, और he becomes insolvent, dry कोल पैसे नहीं है कि payment करन दे लगी, यह insolvent हो जंद है, payment नहीं कर पा रहा, यह उदे इरादे भी गलत हो सकते नहीं, यह भी सोचके जो लोग यह payment कर नहीं नहीं जान दा, मंच बेमान नहीं, in this situation entries regarding bills have to be reversed, जो सी उपरें एंट्री से कीतिया है, जीडियो में पहला दसी है कि bill लिख्या गया, बिल दी पेमेंट नहीं हुई, ता जो बिल लिखन दी entry और reverse हो जन दी है, so dry again becomes debtor, dry दोवारा debtor बंजन दे, एक दूसरे दी books थे भी, so dry becomes debtor and rare as a creditor in each other's books, this is what I have mentioned here in this slide, समझ लग गया, for example, इन्हों अगे क्लीर करांगे different type दे, practical problems नहीं लिख्या, जनल एंटिस की होंदिया नित्यान रखो, accounting treatment दी में अंगल कर रहे हैं, बिल लिख्या गया, उत्थी तक दी दो एंटिस अनुमें दस चुके हैं, sale दे बिल लिखन दी, बिल दी acceptance में लगन दी, हुन चार different case ने, जो दो बिल dishonor होंद है, चार case कड़ने जिनावरी में उपर दस ऐसी कि पिछली तिन वीडियोज में clear कीता है, ड्रार कोल भी बिल हो सकता है, due date नूँ जो दो बिल dishonor होगे, उस हाल अच की होंदा है, पहला आपका एंटिस देख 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 देख, फिर अगे बाद देख, पहला केस है है, जेकर, if the drawer let A retains the bill till due date received from drive B, माल लो, जिस दिन payment होनी सी, वो बिल उस दिन ड्रार कोल सी, ते bill dishonor होगे, उस हालत देख जो biller C-vival दी एंट्रिया सी, A दी बुख्ष केते सी, याद होबे पीछे, biller C-vival account debit to B, ओ entry reverse होजेगी, B's account debit to biller C-vival, biller C-vival पहला debit सी, हुन credit होया, biller C-vival cancel होगे, समझ लगया, उस ते दूसरा B business दा दुवारा debtor बन गया, उस तो दुवारा पैसे लेन वाले बन गया, books of B, जड़ा dry है, उदे वास्ते same bill bill payable सी, उनने payment नहीं कीती, ता bill payable ओधो entry असी केती सी, A account debit to bill payable, हुन क्योंकि dishonor होगया, ता ए दुवारा business दा dry दी books दे वीच, business दा एक creditor बन जेगा, ता ही था एदे account नू credit कीता गया, ते bills payable जड़ा credit कीता गया, ते उननू debit entry बन जेगी, bills payable account debit to A's account, जेकर due date नू bill, draw call होवे अपने को, second case ये भी हो सगद है, कि draw ने bill discount करवाया होवे bank तो, if bill discounted from the bank, ता उसके position चेकी होएगा, biller सी वे बलता हूँ अलड़ी cancel होगया सी, books दे वीच, cancel होएगा, पहला debit सी, फिर credit कारता सी, जोदो bank नूँ पे जैसी payment दे लगी, उन की होएगा, दुवारा B business दा debtor बन जेगा, क्योंकि bank तो draw पैसे ले चुके, ऐसी bank business दा creditor बन जेगा, उननों पैसे देन वाले बन जानगे, तो entry बन जेगी, B is account debit to bank account, जोदो discount कराया जानदे होगा, dry the books कोई entry नहीं होंदी, पर जोदो dishonor होया, तरना dry the books दे वीचे same entry होएगी, जो first case सी, bill payable account debit to A, A no पैसे देन वाले बन जानगे, bills payable debit होजए, A entry सिर्फ हो entry है, जोदो dishonor होया, पहला वाली entry सेम ने, जो मैं उपर दास्चों के हैं, या इस तो पहला दी वीडियो समझायागे, third case की होसाद है, bill is endorsed, let to C, मलोई एक पार्टी C है, उन्हों सी bill endorse करता, जोदो endorse कीता सी, उन्हों entry बने सी, C receiver सी, C account debit to bill, receiveable, क्योंकि bill dishonor हो गया, तो दुबारा भी business दा debtor बन जेगा, ते C जिन्हों सी, जोदो endorse कीता सी, debit कीता सी, उन्हों credit करता है, business दा दुबारा हो, creditor बन जेगा, ते आन रोखो, दुबारा creditor बन जेगा, तो entry बन जेगी, B is account debit to C is account, ते जदो endorse कीता जानता है, bill, उदो dry debuts, कोई entry नहीं होंदी, बड़ जदो dishonor होया है, ता सेम entry हो नहीं है, क्योंकि सी dishonor वाली entries ही कर रहे हैं, हर cases दे विच, bills payable account debit to A, जो अपना different case कीती है, ए entry same है, ते आन रखो, समय लगया, इस सारे हैं से ते आन रखो, कि जेकर समझन जो बड़ा आसान है, बी account debit तिन्नों entries है, तिन्नों cases है, bill receivable ओदों होया credit, जेकर ड्रार कॉल है, bank ओदों credit होया, जेकर bank तो discount कराया गया, bank नों पैसे देन वाले बंजन गे, C means endorse इदा account, ओदों credit होया है, जेकर bill endorse कीता गे, clear? If bill is sent to bank for collection, एक case से भी बंजन है, कि ड्रार due date तो पहला, bank नों अपने bill पे इस दंदा है, collection देले ही तांकियोदे, accounts जमा होजान, उस time ची याद करो, पिछी account से वीची जेड़े, बचे continually कर रहे ने, मैं और ना वीडियोज समझा है ऐसी, जेदो bill पे जा जानदा है, तांथी entry उन्दी है, bills for collection account, bills sent to bank for collection account, जा bill for collection account debit to, bill receive वल, हुन क्योंकि, bill disowner हो गया, उस हालत देविच, बी तो दुबारा पैसे लेन वाले बंजन, जड़ा bill for collection account debit कीता से, उन्हों credit करके बंद करांगे, ए ओदों है, जेकर bill bank नों पे जने, collection देली due date to, B is account debit to bills for collection account, समझ लगया, ते उस्तों इलावा, in the books of B, उथे same entry रहेगी, bills पे वल account debit to A, ये थे कोई फर्क नहीं बेरा, dry the books, same entries in case of dishonor, whatever may be the case, if noting charges are paid, noting charges की होंदे ने दे बारे में तर नुदासता है, entry day flow, B is account debit to bills sent for collection account, to bank account noting charges paid by bank, noting charges की खर्चा होंदे, details मैं next slide दासने, जिकर जो bill दा holder होंदे, उननों पे कार दा, bill जिकर bank नुपे जने collection दे लई, ता bank ने noting charges पे गिते होंदे, ता उनने पैसे, जा उनने पैसे bank नुदेर वाले बंजनगे, बाकी entries सेम बंजेगी, बीज अकाउंट आवे टो, bill sent for collection account, पर असल दे वीचे डे noting charges, जा वो dry ने बीर करना होंदा है, घर जा ड्राई दी बुक्स दे वीचे, नोटिंग जार्चार्चा आज एज एक्सपेंस जाएगा, बिल्स पे अटवल अकाउंट आवे, notting charges अकाउंट, आवे टो, इस अकाउंट, ए एंट्री सारे केस्वीचे होएगी, जेकर notting charges पे की पर जाजने, dry दी भुक्स दे वीचे, जिनने notting charges पे करेगा, उनना ही अपने ड्रार नू पैसे देन वाले बन गे ते आन रखे हो ड्राई दे दुवारा Noting charges की हुंदने students ते आनल समझो पेपर दे विच आमतो और ते एक्जाम दे विच एह जार शौट नोट भी आजंद है Whenever any biller CEO will get dishonored by dry to make it legal process the holder of bill should get dishonored by notary public, a legal solicitor or practitioner for this he charged some money as fee which is known as noting charges जोड़ों भी बिलर सी वेवल dishonored हुंद है dry उदी payment नहीं करदा उनने एक legal process बनान दे ले जो बिल दा holder है जिसने हाथ चे बिल हुंद है ओहो एक legal solister मतलब advocate हो सकदा है practice करन वाला जिसनो special power मिली हुंदी है bill नो dishonor करन दे उननो notary public करन दे उननो notary public दे को एक stamp हुंदी है ता उस दी stamp लगके sign होके bill dishonor हुंद है तो legal बन ज़न दे है कि bill dishonor हुआ इदे लिए कुछ पैसे चार्ज करन दे जिड़ा notary public हुंद है उनना charge किते मनी नो जा पैसे है नो उसी noting charges करन दे इननों draw पै कर दे आप या इदा holder जिदा भी bill रसी वादा हुए बट final liability dry दी बन दी है ए त्यान रख्यों ओ खर्चा असल चे dry ने बियर करना हुआ है that is the case of noting charges मालो draw A है dry B है draw ने noting charges पै किते bill dishonor हो गया B account debit to bill or seeable था entry होनी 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 सी dishonor case लेकिन आल noting charges पै किते to cash account नोटिंग चार्जी दा आ गया bill or seeable दा amount plus cash जो noting charges पै किते ने दोना नो add करना तो बाद उनने amount null B है जो business दा dry जिसने bill नो acceptance जिती जिने payment करनी है उस तो इनने पैसे lane वाले बंजन के business देटर बंजेगा दोना दा addition जोड करके bill or seeable and noting charges ते noting charges असल चड्राइदी books दे विच खर्चे दे रूप चाहेगा normal dishonor दी entry सी bill payable account debit to A पर नाल noting charges भी आजनगे हुन bill payable account debit, noting charges account debit किकोंगी expenses always got debited and to A A नूँ पैसे उनने देन वाले बंजनगे जो bill payable दा amount सी plus noting charges being bill dishonor and noting charges paid पर नाल नारेशन तो नूँ सारा नूँ आंदिया ने डिटेल दे विचके विचकोंगी journal entries उसी बहुत पहला 6 चोख या it should be kept in mind noting charges can be paid by bank और इंडोर सी also but final liability of dry noting charges नूँ कोई भी pay करे जो bill the holder है but final liability dry दी बंदिया तेहां रख्यों ड्राइवी बुक्स भी चाहिए नोटिंग चार्जी शोख होंते ने जो भी बाकियां दी बुक्स टू cash जा टू bank जी में भी payment हों दी या उस तरह शोख किता है यादा तो नोटिंग चार्जी शब्द नहीं लिखा जान्दा समझ लगया आओ एक बड़ा important question कर देया आप आए सारिया situation हो देखे त्या आन्नाल बड़ा important है एक question ही तरह दी चार पंज question हो सब्देने और 1st April 2018 Pinky sold goods to Shreya for 20,000 drew upon her a bill of exchange for 3 months Pinky ने 20,000 वस्तु हाँ sale कीती याने तिन मिन्या ते bill राग कर लया तिन मिन्या दे due date दे होते 1 April 2018 नो Shreya नो sale कीती याने Shreya accepted the bill Shreya ने bill accepted कर लया legal bill बन गया return it to Pinky कीते Pinky नो वापस फेस्ता हूं the date of maturity maturity date आई दा bill was dishonored by Shreya Shreya ने payment ने कीती bill dishonored हो गया तांसी चारो cases different देखांगे तां entries की होन गया entries in all the cases listed below in the books of Pinky and Shreya तां ordered case की हो सक्देने अब आए मन के चलते है मालो यह थे line लिखी होए when the bill is kept by Pinky till maturity मालो bill dishonored हो या Shreya ने and the bill was kept by Pinky with herself अपने को रख्खा वया से bill ने किसे नो नहीं दिता से तां उस position चे question की में बनेगा सब तो पहला सेल कीती है दोने ड्रार Pinky है ड्रा इकोने श्रेया सेल दी एंट्री सारे नोगन दी है Shreya account debit to sales Pinky दी बुक्स्ट Shreya दी बुक्स्ट purchases account debit to Pinky being goods sold ते being goods purchase narration हो जेगी bill ड्रा की था bill दी acceptance मिल गी entry की होगी bill receivable account debit to Shreya Shreya दी बुक्स दे बीच Pinky account debit to bills payable clear एक concept था बहुत clear हो चुक्या हो ना क्योंकि असी बारबर कर चुक्या हो उन तक different questions दे वीडियो जे due date की में calculate कर देने जिस्ट है कैसी तिन मिने वाद एक जुलाई बन गया एक capital तो लेके तिन मिने जोड़े तिन दिन grace दे एड़ गी थे July 4 था गया Shreya account debit to bill receivable क्यों? क्योंकि bill dishonor हो या जेदा payment मिलनी हुन दी फिर ताम बड़ा clear सी cash account debit to bill receivable but bill dishonor हो या Shreya तो पैसे लेन वाले बन जन गे bill receivable जो debits यो की हो गया क्रेडिट entry बन गी Shreya account debit to bill receivable Shreya दोबारा business दी debtor बन गी दूसरे बासे Shreya दी books दे वीचे same condition है Shreya दी books दे वीचे एथे pinky आने bills payable account debit to pinky account त्यान रखो written by mistake to pinky account bill payable account debit to pinky account pinky नूँ पैसे देन वाले बन जन गे clear bill payable दोबारा debit हो गया bill payable पहला credit सी जो दो accept न सी देते सी हून debit हो गया clear त्ये pinky नूँ पैसे देन वाले बन गे pinky दोबारा Shreya दे ले होदी creditor बन गे ओ केस है जेकर maturity date नूँ bill dishonor हो जेते ड्रार को बिल होगी अपने को second case same question है sale किती bill accept हो गया एथे तक same question है तांकि समझन चासा आनी रहे same question किता है sale purchase the entries बिलर सीवेवल थे बिल पेवल दी एंट्री जे ओ केस है यह भी हो सकता है थे dishonor किता श्रया ने बट उस तो पहला उन्हें bank तो discount कराया सी वेन bill is discounted by pinky with bank 90,000 19,600 pinky ने उन्हों payment जल्दी चाहिए हो नहीं bank तो discount कर वा लेया bank account debit discount account debit to builder सीवेवल जो दो bill discount कराया जाना है उन्हों dry the books कोई entry नहीं हों दी that is why I have written here no entry उन्हों बिल्द डिसओनर हो गया उन्हों position खड़ी होगी जे करता bill the payment हो जन्हों दी ता श्रया ने bank नूँ payment कर देनी सी pinky call payment नहीं जानी सी क्योंकि bill discount कर वाया गया सी बट बिल्द डिसओनर होया पेमेंट नहीं होई उस हाल च pinky दी books देविच श्रया बिजनस दी द्वारा debtor बंजेगी क्योंकि उन्हें payment नहीं किती श्रया अकाउंट डैविट उस तो पैसे लेन वाले बंजनगे ते bank नूँ देन वाले बंजनगे खुष्रया अकाउंट डैविट डैविट्व बंक अकाउंट टे श्रया दी books देविच बिल पैवल अकाउंट डैविट्व टू पिंकी होने जिए रिवर्स होजेगी जो एंट्री फरस्ट आपर नूँ सी इंडोर्स किता जानदा है ड्रायर दे द्वारा क्योंकि जिसनों इंडोर्स किता जानदा है उसनों ड्रायर ने पैसे देने हो देने इंडोर्स किता जानदा है उन इस केस दे विच पैमेंट नहीं होई डिस ओनर होई है पहले दो एंट्री स्टूडेंट ओही ने सेल ते परचेज दी एंट्री दोना दी बुक्स दे विच बिलर सी वेवल ते बिल पेवल दी जो अक्सेप्टेंस मिली उन जदो इंडोर्समें दी एंट्री हुई है थर्म उन नवीन अकांट डिवल टेलhh टीवल तो बिलर सी वेवल वल डिलर सी शही वेवल य॥ि ख्रय दोना हुटोर्समेंस ऑंटाव् nouveau फार्थ。 द्यू डेट कर डी उस तरहीं calculate किती जुलाई 4 था गी 3 मंथ वार तिन दिन grace दे bill dishonor हो गया ता श्रेया तो पैसे लेन वाले बनजनगे नवीन नू द्वारा देन वाले बनजनगे समझो simple wording भी श्रेया द्वारा बिजनस दी डेटर बनजेगी नवीन द्वारा बिजनस दी डेटर बनजेगा क्योंकि पेमेंट होई नी ते श्रेया दी वुक्स देविच सेम एंट्री जो acceptance दी एंट्री सी 1st April दी ओर वुर्बर्स होजेगी बिल्ड पेवल अकाउं द्वीन द्वारा बिजनस द्वारा बिजनस दी नहीं कित्दी डूडेट में ड्रार तों बिलर चीवेवल अकाउंट डेविट टू पिंकी जदो फ़ूर्ण पेमेंट निमिली पिंकी तो द्वरा पैसे लेन वाले बंजन गे बिलर सीवेवल जड़ा डेविट होया सी इस तो पहला एंट्री ज़़र सीवेवल इस उन्हों क्रेट करगा है एंट्री वन की पिंकी से अकाउंट जाए भी टू बेर सीवेबल ए थर्ड पार्टी ये नवी नीन वालो हो गया जोदो इंडोर्समेंट होई जिसनों बिल इंडोर्स कीता से next case कर दें आपा fourth case एवी हो सकता है question देवीच same question मालो जोदो बिल दी acceptance मिली उते लिखे वे होंदा बिल इस सेंट टू बैंक फोर क्लेक्शन नों 1st July 2018 1 July नू ड्रार ने बिल बैंक नों पेज़ता कि बैंक कोलेक्ट करके उते अकाउंट जमा कर दे ड्रार ने बैंक नों क्लेक्शन ली पेज़या उस हालच क्लेक्शन ली ता पेज़ता बट बिल डिसोनर हो गया बाकी सारा कुश्चन सेम है डिसोनर भाई था शर्या पहला था सेल दी एंट्री थे परचेस दी एंट्री सेम बिल रसीवेबल दे बिल पेज़ अक्सेप्टेंस दी एंट्री सेम जो तो फस्स जलाई नू बिल सेंट क्लेक्शन ली पे जया बिल सेंट फॉर क्लेक्शन अकाउंट डेबिट तो बिल रसीवेबल अकाउंट ता श्रेया दी बुक्ष कोई एंट्री नी ते आन्नल सोचो चाहे ड्रायर बिल नू डिसकाउंट करवांद है या बिल नू क्लेक्शन ली पे जया इंडोर्स करता है ड्राय दी बुक्ष कोई एंट्री नहीं होंद है ठीक ते बिल डिसओनर हो गया ड्यू डेट नू श्रेया दोवारा बिजनस दी डेटर बनगी श्रेया जो ड्राय है ओधी बुक्स दे विच सेम एंट्री रिवर्स होजेगी जो फर्स्ट एपरल वाली सी क्योंकि बिल डिसओनर होया है बिल पेवल पहला पिंकी टू बिल पेवल सी उनकी बनगा बिल पेवल अकाउंट आवी टू पिंकी पिंकी बिजनस दी क्रेडिटर बन जेगी अगे सो स्टूरेंट एक कंप्लीट सेनेरियो है अडर्ड चार सिचुएशन ने बिल डिसओनर हो रहे है हर पॉइंट डू में क्लियर कंदी कोश्य कीती है इक क्वेशन जरूर है बट मल्टीपल है चार-पंच क्वेशन दा एक सेट है नाम चेंज हो सकते हैं अमांट चेंज हो सकती है डेट चेंज हो सकती है बट सिचुएशन रिमेंस सेम तो आई थिंक दा कंसेप्ट इस क्लियर यह स्टूरेंट एथे चैनल देऊ ते अल्रड बहुत सरी यह वीडियोज ने एकनामिक्स ते अकाउंटेंस स्पेसिफिली कॉमर्स देना सब्जेक्स देगा मॉडिवेशनल वीडियोज आलसो देऊ तो सी ओना नुभी देखो आनमली वीडियोज दा भी इंतसार करो जे किसी दी कोई क्वेरी है नीचे कमेंट बॉक्स ज